नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। यूपी में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं, ऐसे में योगी सरकार की तरफ से कमर कस के तैयारी की जा रही है। इतना ही नहीं, योगी सरकार कई सारे प्रोजेक्ट्स के जरिए जनता के सामने विकास की तस्वीर रखने की कोशिश कर रही है। और अब इसी कड़ी में yogi adityanath की तरफ से एक और बड़ा तोहफा दिया गया है और ये तोहफा इस बार महिलाओं के लिए है। क्या कुछ जानकारी है हमारे पास और क्या कुछ तोहफा दिया गया है योगी सरकार की तरफ से महिलाओं के लिए, आपको पूरी जानकारी विस्तार से देते हैं। यूपी की योगी सरकार ने विधानसभा चुनाव से पहले प्रदेश की महिलाओं को आत्मनिर्भर बनाने के साथ-साथ रोजगार देने के लिए बैंक कॉरेस्पॉन्डेंट सखी योजना की शुरुआत की है। yogi adityanath की सरकार ने इससे पहले इस योजना के तहत सत्रह हजार पाँच सौ बीसी सखियों की तैनाती कर चुकी है। अब इस योजना के तहत सरकार ग्रामीण क्षेत्रों के लिए करीब अंठावन हजार बैंकिंग सखी तैनात करने की प्रक्रिया में जुट गई है। आपको बता दें कि ग्रामीण विकास विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव मनोज कुमार सिंह ने बताया है कि महिलाओं को सशक्त बनाने और राज्य भर के गांवों में बैंकिंग सेवाएं उपलब्ध कराने के अपने चल रहे मिशन के तहत उत्तर प्रदेश में yogi adityanath ने बैंकिंग संवाददाताओं की भर्ती के लिए बीसी सखी योजना की शुरुआत की है। रिपोर्ट के मुताबिक उन सत्रह हजार पाँच सौ महिलाओं को मनी ट्रांसफर किया जा रहा है जिन्होंने पहले ही ट्रेनिंग पूरी कर ली है। यूपी सरकार की इस पहल ने लोगों के लिए गांव में पैसा निकालना और जमा करना आसान बना दिया है, जिससे उनका समय और पैसा दोनों की बचत हो रही है, क्योंकि उन्हें अब बैंक में विजिट करने और इस उद्देश्य के लिए लंबे समय तक कतार में खड़े होने की आवश्यकता नहीं है। बताया जा रहा है कि यूपी को आत्मनिर्भर राज्य बनाने के लिए योगी सरकार ने मिशन रोजगार, मिशन शक्ति और मिशन कल्याण की शुरुआत की है। संबंधित संगठनों ने भी इस संबंध में सरकार द्वारा तैयार किए गए मास्टर प्लान को लागू करने के प्रयास तेज कर दिए हैं। राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन के तहत बैंक ऑफ बड़ौदा के सहयोग से तीस हजार महिलाओं को बैंकिंग संवाददाता के जॉब के लिए तैयार किया जा रहा है। यूपी इंडस्ट्रियल कंसंट्रेट लिमिटेड भी इस पहल में भागीदारी के रूप में अपना योगदान दे रहा है। इससे पहले यूपी सरकार ने यूपी अनुसूचित जाति वित्त विकास निगम लिमिटेड के माध्यम से पाँच सौ पुरुष और महिलाओं को बैंकिंग संवाददाता के तौर पर नियुक्ति की थी।
YogiAdityanath की सरकार यूपी में बैंकिंग संवाददाताओं की नियुक्ति में सेवानिवृत्त सैनिकों और शिक्षकों के साथ साथ महिलाओं को भी प्राथमिकता देती है। जानकारी के मुताबिक राज्य ग्रामीण आजीविका मिशन द्वारा बैंकिंग सखी को काम करने के लिए जरूरी उपकरण दिया जाएगा। पहले छह महीने तक हर महीने चार हजार रुपए दिए जाएंगे। इसके अलावा बैंक सखियों को हार्डवेयर के लिए आसान किस्तों पर पचहत्तर हजार रुपए का लोन भी दिया जाएगा। तो यूपी में yogi adityanath अब महिलाओं के हित में कदम उठा रहे हैं। इतना ही नहीं, यूपी को अब आत्मनिर्भर बनाया जा रहा है और यही कारण है कि महिलाओं के लिए अब कई सारी योजना भी ला जा, लाई जा रही है। आपको बता दें कि यूपी में अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं। ऐसे में अब yogi adityanath की तरफ से महिलाओं को ये बड़ा तोहफा दिया गया है। ऐसे में अब देखना होगा कि अगले विधानसभा चुनाव के नतीजे क्या आते हैं। फिलहाल के लिए इतना ही। ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए आप बने रहिए news4nation के साथ। नमस्कार।